हेलो एडियो और फ्रेंट्स इस वीडियो में हम बनाने वाले एक डिजाइनर कैप इस कैप को बनाने के लिए मैंने लिया है एक रॉल ब्लू कलर की नैट जो की वन मीटर है और मैंने एक लेस भी ली है जो मैं कैप के बॉटम में यूज़ करने वाली हूँ फ्रेंट्स कैप आजकल बहुत ही ज़दा ट्रेंड में है इसे आप कोई भी कुर्ती कमीज सारी या टॉप के साथ पहन सकती है इससे आपका लुक बहुत ही डिफरंट आएगा तो चलिए ज़दी शुरू करते हैं सबसे पहले मैंने इदूपर टकर फोर फोल्ड कर लिया है अब हम मार्किंग करेंगे तो सेंटर से में ले रही हूं 17 इंचिस यह देखिए 17 पर मार्क लगा रही हूं और यहां से भी मैं ले रही हूं 17 इंचिस आप अपने हिसाब से वेरिक का सकते हैं यह में लिया 17 इंचिस अब पूरे राउंड में 17 पर में मार्क लगा दूगी यह में 17 पर मार्क लगा है और यहां पर भी 17 अब सारे पॉइंट को जोइन करते हुए में राउंड शेप दे दूगी इस तरह से यह हो गया मेरा राउंड शेप अब नेक की मार्किंग कर लेते हैं इसके लिए मैं लेंद ले रहे हूं डू इंचिस और ब्रेथ में ले रहे हूं त्री इंचिस आप थ्री बै थ्री का नेक भी बना सकते हैं अब यह दोनों पॉइंट को जोइन करते हुए मैं राउंड शेप दूगी यह हो गया हमारा राउंड शेप अब हमें इसे सिर्फ कट करना है तो इसे कट कर लेते हैं जैसे ड्रोकिया है वैसे इसे कट करना है नेक भी कट कर लेते हैं तो यह देखिए हमारी कटिंग हो गई है इसे खोल के देखते हैं कैसे बना है है तो सबसे पहले हम नेक पार्ट बनाएंगे इसके लिए मैंने एक बाय स्ट्रीप ली है जो मैं कैप के राइट साइड पर रखके पूरे में सिलाई लगाँगी इस राउंड शेप में रखके पूरे में सिलाई लगानी है मैंने केप को राइट साइट पे रखा है और स्ट्रीब मैंने रॉंग साइट पे रखी है और पूरे में आपको सिलाई लगानी है अब में नौचिस लगाऊंगी नौचिस लगाते वक ध्यान रखिए कि आपकी सिलाई ना कटे सारे राउंड शेप में आपको नौचिस लगाने है नौचिस लगाने के बाद हम इस ट्रिप को डबल फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड पहले सिंगल फोल्ड उसके बाद डबल फोल्ड करके उपर से हम सिलाई लगानेगे इस तरह से आपको पूरे राउंड में सिलाई लगानी है ये देखिए हमने सिलाई लगा दी है और हमारा नेक तयार है अब हम बॉटम में क्लेस लगाने वाले हैं लगा देंगे इस तरह से रखके इस तरह से अरंज करके हम पूरे बॉटम में इसे लेज लगा देंगे और पूरे में हमें सिलाई लगानी है ताकि लेज फिक्स हो जाए यह देखिए हमने लेज लगा दी है देखिए बहुत ही प्यारी लग रही है बहुत ही डिफरंट लुका रहा है थेंक्यू सो मच हमारा वीडियो देखने के लिए अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी हम अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए लाते रहें थेंक्यू सो मच